नमस्ते। नमस्ते भाई। तो ज़ोर से नमस्ते क्यों बोला? खुशी के मारे नहीं बोला। खुशी में ज़ोर से नहीं बोलते। एक तरह का बदला है ये। मतलब इसमें प्यार तो है ही, लेकिन थोड़ा गुस्सा है इसमें कि अगर आप हमसे ज़बरदस्ती नमस्ते कराएँगे तो हम ऐसे ही रहेंगे। हम आपके कंट्रोल में नहीं हैं। हमको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। नहीं, ऐसा है कि नहीं? हाँ? नहीं, मैं आपके बारे में नहीं बोल रहा हूँ। अगर मैं अपने आप को उस जगह रखूँ और क्वेश्चन पूछूँ कि यार इतना ज़ोर से मैंने क्यों, मेरी आवाज़ क्यों निकली? अभी भी मैम आई अंदर आप लोगों से बात करके, तो आज एफ ए वन है आप लोगों का ना? टेस्ट वगैरह है कुछ? आपका नहीं है, प्रैक्टिकल्स के टेस्ट हैं। तो सीधे अंदर घुसते ही इन्होंने मुझे बोला कि लंच के बाद है, लंच के बाद। मैंने कहा लंच के बाद अगर बच्चे आएँगे तब तो फिर क्लास हो नहीं सकती, <clears throat> तब छोड़ो जाने तो हम लोग और कुछ काम करते हैं। तब तो नहीं नहीं, वो इनका exams लंच के बाद है। मेरे को गुस्सा आ गया। मैंने कहा जाओ तुम तुम बाहर खड़े होकर फिर से अंदर आओ और अब ठीक से बताना। तो मैंने फिर से वापस भेजा बाहर। फिर से उन्होंने बोला प्रैक्टिकल्स या टेस्ट लंच के बाद है। तो फिर मैंने अपने मन में सवाल पूछा, यार अगर तुम्हें ये बुलवाना था तो अंदर से उसको उनको बोल देते कि तुम यहीं से बता दो, बाहर वापस भेजा, दोबारा सजा दी तुमने उनको। तो ये सजा क्यों दी? क्योंकि तुमको कहीं ना कहीं गुस्सा आ गया था। आज मैं आप लोगों से exams के बारे में बात करने वाला हूं थोड़ा सा, क्योंकि आपके exams हैं और मैंने exams के ऊपर बहुत बात नहीं की है। उसके पहले छोटी सी मैंने कहानी बनाई है, खुद ही बनाई है। एक दो कहानियां हैं उसमें। एक तो बागीचा था, कहानी वैसे बहुत अच्छी नहीं है क्योंकि मैंने खुद ही बनाई है। बागीचे में ढेर सारे मालियों ने पौधे होते लगा रखे थे, फूल के और फलों के। तो एक सब रोज के फ्लावर लगा रखे थे, तो उसमें से एक रोज जो था वो <clears throat> लाल की जगह सफेद निकल आया। तो सबको बड़ी खुशी हुई। तो उन्होंने उसको फिर उसके बीज अलग से निकाल करके, <clears throat> कुछ कर रहा है क्या काम, कुछ काम कर रहे हैं क्या? अच्छा, तो एक जो सफ़ेद गुलाब था वो उन्होंने उसको अच्छा लगा तो उन्होंने उसकी बीज निकाल करके औरों को डिस्ट्रीब्यूट किया तो देखा तो उसकी सफ़ेद लगे, लेकिन फिर वो जल्दी मुरझा जाते थे तो उन्होंने उसके ऊपर रिसर्च करना शुरू कर दिया और बाकी जो लाल फूल थे वो सब अच्छे से चल रहे थे। तो <clears throat> फिर उनको लगा शायद ये बीमार है, कुछ कुछ खराबी है। बाद में जेनेटिकली काफ़ी सालों बाद पता चला कि नहीं नहीं, वो जो है, वो उसका अलग प्रजाति थी। वो इट वॉज़ अ एब्रेजन एब्रेजन मतलब होता है जो नॉर्मल से हटके होता है। एक तो छोटी सी ये कहानी जो मुझे लगा कि मैं इसको बनाऊँ एग्ज़ाम से रिलेटेड। एक कहानी ये है कि भाई एक हॉस्पिटल है, वहाँ पर ढेर सारे मरीज़ आते हैं। तो नॉर्मली जो सर्दी खांसी बुखार वगैरह हो जाती है तो ठीक हो जाते हैं, दवाई देते हैं। लेकिन एक मरीज़ ठीक नहीं हो रहा है बार बार उसका इलाज कर रहे हैं, नहीं ठीक हो रहा है। फिर उसको जाँच कराई गई, उसकी ब्लड टेस्ट हुई, उसकी एक्सरे हुआ, अल्ट्रासाउंड हुआ, उसमें भी ठीक नहीं हो रहा है। तो उसको फिर और गहरी टेस्ट हुई, बायोप्सी वगैरह हुई। बायोप्सी मतलब इंजेक्शन से आपके पेट में से निकालते हैं टिश्यूज, उसको पेट में कहीं दर्द होता था तो उससे भी नहीं पता चला। और और जांचें की, और जांचें की। <clears throat> अगर इन जांचों में, सेकंड वाली कहानी में, अगर इन जांचों में जो बच्चा है या उसके माता पिता अपनी रिपोर्ट्स को ठीक करने के लिए कुछ तरीका लगाएँ तो कैसा रहेगा? कि जब रिपोर्ट बन रही है तो किसी के साथ सैंपल बदल लें, उसकी ब्लड सैंपल चली जाए, कैसा रहेगा ये? <laughs> मर जा। देखिए आपने गोविंदा की पिक्चर थी, उसमें वो ब्लड सैंपल चेंज कर देता है अपना एक, याद है? वो दिखाना चाहता था कोई और हूँ मैं मैं he doesn't he didn't want to know. वो <clears throat> वो इंश्योरेंस कंपनी में उसने इंश्योरेंस करा रखा था और खुद मरना चाहता था वो, तो उसने नॉर्मल रिपोर्ट निकलवाई अपनी किसी और की सैंपल भेजकर। <clears throat> मैं लेक्चर नहीं देना चाहता, मैंने अपने आप से क्वेश्चन पूछा, आशीष भाई ये जो एग्जाम है उसका पर्पस क्या है? exams का पर्पस है ये जान पाना खुद के लिए कि, कि हमको कितना आता है। लेकिन धीमे धीमे ये ऐसा ही है जैसे कि डॉक्टर मालूम करे मरीज को कितना, कितनी बीमारी है और कितनी उसको हेल्प की जरूरत है। लेकिन धीमे धीमे काफी सालों से, 25, 30, 35, 40, 50, 100, 200 सालों से, बल्कि 300 सालों से, 300 साल पहले ऐसे exams नहीं हुआ करते थे हमारे यहाँ। इंडिया में जो स्कूलिंग सिस्टम थी 300 साल पहले, पता है किसने चालू की? 100, 200, तीन, बल्कि इंडिया में तो डेढ़, हाँ 300 साल पहले धीमे धीमे चालू की गई। एक वॉइसरॉय आए थे इंडिया में, उन्होंने <clears throat> पूरी इंडिया घूमी और उन्होंने चिट्ठी लिखी ब्रिटिशर्स को, अपने अपने बॉसेस को, विक्टोरियंस को, कि यहाँ का education सिस्टम बहुत ही स्ट्रांग है। मैं करीब पचास साठ हजार किलोमीटर ट्रैवल कर चुका हूँ पूरे कंट्री में, एक भी चोर नहीं मिला मुझे, एक भी अनएम्प्लॉयड बंदा नहीं मिला और एक भी अनटैलेंटेड बंदा नहीं मिला। सब कोई ना कोई काम कर रहे हैं। नाई का बेटा नाई, किसान का।